दिल्ली के डिप्टी सीम मनिस सोधिया को आज सीबिया ने पुछताच के लिए बुलाया है इसको लेकर आमाद्मे पार्टी और बीजेपी के बीच सियासी हमले तेज हो गए है दिल्ली के सीम अर्विन के जिवाल ने कहा कि दिल्ली में कोई शराब घोटाला नहीं हुआ महीं दूसरी और के जिवाल ने आरोप लगाया है कि दिल्ली में राजनितिक शडियंत्र के चलते ये सब हो रहा है वहीं तीसरी और बीजेपी ने कहा कि अगर घोटाला नहीं हुआ तो क्यूं बतली शराब ने थी? शराब घोटाला नाम की कोई चीज नहीं है, कोई घोटाला नहीं हुआ, सबसे अच्छी पॉलिसी देश में, सबसे पारदर्शी पॉलिसी हम लोगों ने बनाई, यही पॉलिसी जब पंजाब में लागू की गई तो पंजाब में 48% रिवेन्यू बढ़ा, तो दिल्ली के अं एक तो अर्विन केजरी वाल ने जो कहा, कि शराब घोटाला हुआ ही नहीं, तो पहले सवाल तो हमारा वो ही था, कि अगर घोटाला हुआ नहीं तो शराब में वापस क्यों ली, और जहां तक मुनिसी सोधिया की बात है, सी बी आई नहीं की जंसी अपनी जाच कर रही है, और नहीं की चक्की थोड़ा धिमा पीशती है, मैं उनको ट्वीट देख रहा था, कि वो कहरें कि मैं सी बी आई के साथ जाच में सहयोग करूँगा, तो मेरा उनसे निवेदन है, आपके माध्यम से कह रहा हूँ, एक बार कॉपरेट ना करके देखें.